हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है daily current affairs के इस वीडियो सेशन में। दोस्तों आज है ग्यारह फरवरी और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं current affairs से कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज के बारे में और उन एमसीक्यूज से आपके जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उनको भी हम साथ में डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और लेते हैं आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन। हाल ही में सुशांत डैश को किस बेवरेज कंपनी का सीईओ नियुक्त किया गया है? जी हाँ, बेवरेज यानी कि पेय पदार्थ, ठीक है। तो सुशांत डैश को किस बेवरेज कंपनी का सीईओ नियुक्त किया गया है? इनको ये जो कंपनी है इसकी इंडिया यूनिट का सीईओ नियुक्त किया गया है। तो ये कंपनी है आपकी फेमस कॉफ़ी कंपनी, ठीक है। जी हाँ, इस कंपनी की बहुत ही फेमस कॉफ़ी आती है, कौन सी? स्टार बक्स के नाम से, ठीक है ना। इसके आपको इंडिया में भी इसके बहुत सारे आपको शॉप्स देखने को मिल जाएंगे, ठीक है ना। इंडिया में ये आपका टाटा के सहयोग से चलती है, ठीक है ना। किसके साथ इसका अलायंस है? टाटा कंपनी के साथ इसका अलायंस है। किसका? स्टारबक्स का, कॉफ़ी बनाने वाली ये कंपनी है, ठीक है। आपने बहुत सारी मूवियों वगैरह में या वेब सीरीज़ वगैरह में देखा होगा, बहुत से लोग एक कप पकड़े रहते हैं जिसमें ऊपर से ढक्कन लगा रहता है, ठीक है ना, और फिर उसको पीते हैं। तो वो ज़्यादातर बहुत से मूवीज़ में दिखाते भी हैं, ठीक है, क्योंकि उसमें स्टारबक्स का लोगो बना होता है और उसको पीते हुए दिखाते हैं, ठीक है। तो वो होता है आपका कॉफ़ी होती है, ठीक है। तो I hope आप उसको समझ गए होंगे, आपने कभी ना कभी उसको देखा होगा। बात करते हैं स्टारबक्स की, तो इसकी स्थापना 2012 में हुई थी। कहाँ? इंडिया में, यानी कि 2012 से ये इंडिया में परिचालन अपना शुरू किया था इसने, ठीक है। ये जो आपके सुशांत डैश हैं ये किसका जगह लेंगे? नवीन गुरनी जी का ये जगह लेंगे, ठीक है। बात हो रही है स्टारबक्स की, तो स्टारबक्स की स्थापना 1971 में कहाँ हुई थी? वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ है? वॉशिंगटन डीसी में इसका मुख्यालय है। बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस भारतीय महिला ने यूनाइटेड नेशन का एशिया पर्यावरण प्रवर्तन पुरस्कार जीता है? क्या कह रहा है क्वेश्चन? हाल ही में किस भारतीय महिला ने यूनाइटेड नेशन का एशिया पर्यावरण प्रवर्तन पुरस्कार जीता है? तो इनका नाम है सस्मिता लेनका। ऑप्शन बी आपका सही होगा, ठीक है ना। तो भारत में यह पहली बार हुआ है, ठीक है ना, भारत में पहली बार हुआ है कि किसी भारतीय महिला को यह पुरस्कार मिला है। तो ये जो आपकी सस्मिता लेनका हैं, ये ओडिशा की एक महिला वन अधिकारी हैं, ठीक है ना। हाँ, तो भारत में पहली बार ओडिशा की एक महिला वन अधिकारी को यह पुरस्कार दिया गया है। इनको यह किस कैटेगरी में या किस श्रेणी में यह पुरस्कार मिला? तो ये श्रेणी थी एक जेंडर लीडरशिप एंड इम्पैक्ट। कौन सी श्रेणी थी? जेंडर लीडरशिप एंड इम्पैक्ट। तो आपको इसका पुरस्कार का नाम जरूर से याद रखना है, एशिया पर्यावरण प्रवर्तन पुरस्कार। अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर यूनाइटेड नेशंस की, तो जरूर से आपको पता होना चाहिए कि वर्तमान में सेक्रेटरी जनरल कौन है यूनाइटेड नेशंस के? एंटोनियो गुटेरेस। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर। बढ़ते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ।
हाल ही में विश्व दलहन दिवस कब मनाया गया? वर्ल्ड पल्सेस डे कब मनाया गया? तो प्रत्येक वर्ष 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन ए आपका सही होगा। इसको कब से मनाना शुरू किया गया? तो 2019 से इसको मनाना शुरू किया गया था। हालांकि 2019 से पहले भी यानी कि 2016 को पूरा एक क्या दाल दिवस पल्सेस ईयर आपका घोषित किया गया था किसे? 2016 में। लेकिन जो आपका दलहन दिवस मनाना शुरू किया गया, वर्ल्ड पल्सेस डे मनाना शुरू किया गया, वो आपका 2019 से शुरू किया गया, ठीक है ना। तो 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस मनाया गया, ठीक है। यहाँ पर बाकी और भी डेटें लिखी हुई हैं, ऑप्शन बी में लिखा हुआ है, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी। तो ऑप्शन बी जो लिखा हुआ है वो हम वो हम लोगों ने कल के वीडियो में डिस्कस किया था। 9 फरवरी को क्या मनाया जाता है? सुरक्षित इंटरनेट दिवस मनाया जाता है 9 फरवरी को। और इंटरनेट के जनक कौन है? विंट सर्फ हैं, ठीक है। ऑप्शन सी में क्या लिखा हुआ है? 25 जनवरी क्या होता है? राष्ट्रीय मतदाता दिवस, नेशनल वोटर्स डे होता है 25 जनवरी को। और 24 जनवरी को क्या होता है? उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस होता है 24 जनवरी को। तो ये सभी चारों ऑप्शंस आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखें। वीडियो पसंद आ रहा तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा। आपका एक लाइक एक शेयर हमें मोटिवेट करता रहता है लगातार बेहतर से बेहतर काम करते रहने रहने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में, चौथा क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में किस टेलीकॉम कंपनी ने स्पीड के मामले में जियो और एयरटेल को पीछे छोड़ दिया है? जी हाँ, बहुत ही फेमस कंपनीज हैं दोनों इंडिया की, जियो और एयरटेल। तो इनको किसने छोड़ा है? या केवल वोडाफोन ने, या केवल आइडिया ने, या फिर दोनों ने? तो दोनों ने छोड़ दिया है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि वोडाफोन और आइडिया अब एक ही हो गए, इनके लोगो क्या हो गया है? वी आई, इस तरीके का इनका लोगो हो गया है, ठीक है। तो वोडाफोन और आइडिया दोनों ने मिलकर के क्या हुआ है, जियो और एयरटेल को पीछे छोड़ दिया है स्पीड के मामले में, फोर जी स्पीड के मामले में, ठीक है ना। ये जो स्पीड का टेस्ट है किसने किया, तो आप सभी जानते हैं, बहुत से लोगों ने सुना भी होगा, ओकला के द्वारा हमेशा अधिकतर ये स्पीड टेस्ट की बात सामने आती रहती है। ओकला ने काफ़ी समय के लिए एयरटेल की भी स्पीड बहुत अच्छी बताई, लेकिन अब हाल ही में ये जो आपकी स्पीड नापी गई अक्टूबर 2020 से दिसंबर 2020 के मध्य नापी गई, जिसमें से कि फोर जी सबसे तेज फोर जी डाउनलोड और अपलोड गति मिली है किसको, वोडाफोन आइडिया को, ठीक है ना। हाँ, तो ये जो परीक्षण है आपका किसके द्वारा किया गया, ओकला के द्वारा किया गया और उसके द्वारा ये सूचना दी गई, तो याद रखें, इंपॉर्टेंट है। पांचवा क्वेश्चन, हाल ही में किस भारतीय बल्लेबाज को ICC men's player of the award से सम्मानित किया गया? ये जो आपके men's player of the month award हैं, इनकी घोषणा पिछले मंथ ही की गई थी, यानी कि ऐसा ऐसा प्लेयर जो आपका एक महीने में बहुत ज़्यादा चर्चा में रहेगा, जिसका प्रदर्शन उल्लेखनीय है और बहुत से लोग उसको पसंद भी कर रहे हैं, तो उसको चुना जाएगा player of the month award. तो इंडिया की तरफ से चुना गया है ऋषभ पंत, क्योंकि ऋषभ पंत ने ऑस्ट्रेलिया दौरे में जब इंडिया गई थी, इंडिया टीम गई थी, तो ऋषभ पंत ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया था, ठीक है। बहुत से लोगों ने इनके बारे में चर्चा भी की, इनका प्रदर्शन भी अच्छा रहा, ठीक है ना। तो इस तरीके से भारतीय बल्लेबाज हैं ऋषभ पंत, विकेट कीपर भी हैं, तो इनको player of the month award से सम्मानित किया गया है। ठीक है, बात हो रही है आईसीसी की, तो हमने आईसीसी की बात कल के वीडियो में भी की थी, तो आपको बताना है कि आईसीसी का हेडक्वार्टर कहाँ है। आप हमसे सोशल मीडिया के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमारा फेसबुक पेज, हमारा इंस्टाग्राम पेज, इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आप जाइए, फॉलो करिए। कोई मन में सवाल है, क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। छठा क्वेश्चन लेते हैं, हाल ही में किस अभिनेता का अट्ठावन साल की 58 ईयर्स की एज में उम्र, निधन हो गया, ठीक है ना, इनकी डेथ हो गई। तो ये हैं महान अभिनेता राज कपूर के बेटे और ऋषि कपूर के छोटे भाई राजीव कपूर। क्या नाम है? राजीव कपूर। ऑप्शन ए आपका सही होगा। इन्होंने, बहुत से लोग इनको जानते होंगे, एक मूवी आई थी राम तेरी गंगा मैली, उससे क्या है इनको बहुत ही ज़्यादा ये चर्चा में आ गए, तो उससे इनको प्रसिद्धि मिली थी। ठीक है, कौन सी पिक्चर है? राम तेरी गंगा मैली। तो इनका हाल ही में अभी निधन हो गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा। सातवां क्वेश्चन लेते हैं, हाल ही में किस खिलाड़ी को एलन बॉर्डर मेडल से सम्मानित किया गया है? जी हाँ, कौन सा मेडल है? एलन बॉर्डर मेडल। तो मेडल तो ये सम्मानित किया गया है ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेट प्लेयर स्टीव स्मिथ को। ऑप्शन बी आपका सही होगा। इनको यह मेडल तीसरी बार दिया गया है, यानी कि इसके पहले दो बार और मिल चुका है और इस बार एक और मिल गया, तो यानी कि टोटल तीन बार दिया गया है। यह मेडल ऑस्ट्रेलिया में साल में सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी को दिया जाता है। ये दोनों कैटेगरी में दिया जाता है, पुरुष और महिला में। तो यहाँ पर बात हो रही है पुरुष कैटेगरी, तो ये दिया गया है स्टीव स्मिथ को। ठीक है, एलन बॉर्डर मेडल पुरस्कार। चलिए आगे बढ़ते हैं, आठवां क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में महिला कमांडो की कोबरा यूनिट को किस अर्धसैनिक बल में शामिल किया गया है? किसकी बात हो रही है? महिला कमांडो की कोबरा यूनिट को किस अर्धसैनिक बल में शामिल किया गया? तो इसको शामिल किया गया है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स यानी कि सीआरपीएफ में। ऑप्शन ए आपका सही होगा। ठीक है ना। तो ये जो बटालियन है इसमें शामिल होने के लिए, या फिर यूं कहें कि ये जो कोबरा यूनिट है इसमें शामिल होने के लिए आपको बहुत ही ज़्यादा फिजिकली और मेंटली रूप से प्रिपेयर होना पड़ता है, क्योंकि इसके जो नॉर्म्स हैं यानी कि इसके जो मानदंड हैं वो बहुत ही ज़्यादा मेहनत वाले हैं। ठीक है ना, बहुत ही ज़्यादा कड़े हैं, इसलिए इसमें शामिल होने के लिए आपको इनको पूरा करना पड़ता है। ये जो आपकी कोबरा यूनिट है इसमें क्या होगा, चौंतीस महिलाओं को शामिल किया जाएगा, यानी कि यूं कहें कि इसमें कितने लोग महिलाओं को शामिल किया गया, थर्टी फोर महिलाओं को शामिल किया गया। बात हो रही सीआरपीएफ की, तो सीआरपीएफ देश का सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल है। ठीक है ना, क्या है, देश का सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल है। बात हो रही सीआरपीएफ की, तो सीआरपीएफ की स्थापना 27 जुलाई 1939 को की गई, उन्नीस सौ उनतालीस को की गई। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में और इसके वर्तमान में जो प्रमुख हैं वो हैं एपी माहेश्वरी जी। कौन है? एपी माहेश्वरी जी। आगे बढ़ते हैं वीडियो में, नवा क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने जमीन की धोखाधड़ी रोकने के लिए 16 अंकों का यूनिक आईडी नंबर जारी करने की घोषणा की है? ठीक है, किसके लिए? धोखाधड़ी रोकने के लिए, जमीन से संबंधित, ठीक है ना।
तो ये आपका किया है उत्तर प्रदेश सरकार ने, ऑप्शन सी आपका सही होगा। इससे क्या होगा, इससे कोई भी व्यक्ति घर बैठे एक ही क्लिक पर यानी कि ऑनलाइन ज़मीन का पूरा पूरा, पूरा ब्यौरा जान सकेगा, ठीक है ना। एक ही क्लिक पर, एक ही क्लिक पर, सिंपली क्लिक पर आप ज़मीन का पूरा डाटा या ब्यौरा मिल जाएगा, ठीक है ना। सभी राजस्व गांवों में भूखंडों के लिए यूनिक कोड का मूल्यांकन शुरू हो गया है, ठीक है ना। सभी भूखंडों को अब क्या यूनिक कोड दे दिया जाएगा उससे, और बाकी सभी डेटा ऑनलाइन अपलोड कर दिया जाएगा, जिससे आप उसको आसानी से देख सकते हैं और धोखाधड़ी रोक सकती है, ठीक है ना। यानी कि जैसे कि बहुत से लोग हैं खाली ज़मीन पर कब्जा कर लेते हैं और फिर अपना उस पर अधिकार जमाते हैं, तो अब ऐसा नहीं होगा, हर एक को आईडी दे दी जाएगी और जिसकी वो ज़मीन है वो उसको मिल जाएगी, ठीक है। बात हो रही है उत्तर प्रदेश सरकार की, तो उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ और यहाँ के गवर्नर हैं, कौन गवर्नर हैं यहाँ की? आनंदीबेन पटेल, जो कि मध्य प्रदेश की भी गवर्नर हैं। बढ़ते हैं आगे वीडियो में। आज के वीडियो में नौ ही क्वेश्चन थे, आप ले लेते हैं कल के क्वेश्चन का जवाब। मैंने आपसे कल पूछा था कि हाल ही में चर्चित उत्तराखंड के किस जिले में ग्लेशियर टूटने की वजह से बाढ़ आ गई है, तो ये आपका है चमोली जिला। चमोली जिला के जोशीमठ में ग्लेशियर टूटने से आपका बाढ़ आ गई थी। किसमें, कौन सी नदी में? धौली गंगा नदी में आपकी बाढ़ आ गई थी, ठीक है ना। मैंने आपको वो जब इस वीडियो, इस क्वेश्चंस की हमने बात की थी पहले के वीडियोस में, तो मैंने आपको बताया भी था कि आपके ग्लेशियर दो प्रकार के होते हैं, एक अल्पाइन ग्लेशियर होता है, एक आइस शीट ग्लेशियर होता है। तो जो पहाड़ों पर ग्लेशियर पाए जाते हैं उनको हम आइस सॉरी अल्पाइन ग्लेशियर कहते हैं, और जो आपके ध्रुवों पर ग्लेशियर्स पाए जाते हैं उनको हम आइस शीट ग्लेशियर कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब ले लेते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे. इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। हाल ही में आईसीसी का नया वैश्विक भागीदार कौन बना है? चार ऑप्शन है आपके पास, इनमें से जो भी आपको ऑप्शन करेक्ट लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा जरूर से बताएं, आपको सजेशन देना चाहते हैं वो भी आप दे सकते हैं। पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा, और यहाँ तक आ गए हैं तो आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिएगा। लेकिन वीडियो अंत करने से पहले मैं बताना चाहूँगा कि अभी तक आपने जनवरी मंथ के current affairs का वन लाइनर का वीडियो नहीं देखा है तो उसको जरूर से जा करके देख लीजिएगा, बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उसमें शामिल हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।